इस वीडियो में हम लोग जानेंगे चैप्टर 11 के बारे में और ये बताएगा एटमॉस्फेयर में जो वाटर है, मतलब कि वाटर इन द एटमॉस्फेयर, तो इसके बारे में हम लोग इस चैप्टर में जानेंगे। जैसे ही हम लोग स्टार्ट करेंगे तो कुछ समय के बाद Evaporation के बारे में बातें होंगी, फिर Condensation के बारे में बातें होंगी, फिर अलग-अलग टाइप का जो Condensation है जैसे कि dew, frost, fog and mist, इन सब के बारे में बात होगी। फिर Clouds जो हम आसमान में देखते हैं अलग-अलग तरीके का बादल, उसके बारे में बात होगा, जैसे कि साइरस हो गया, क्यूमुलस हो गया, स्ट्रेटस हो गया, निम्बस हो गया, ठीक है। और फिर आखिर में Precipitation के बारे में बातें होंगी कि बारिश कैसे होती है, अलग-अलग तरीके का बारिश क्या है। उसके बाद टाइप्स ऑफ रेनफॉल जानेंगे कि अलग-अलग टाइप के, आ, जो बारिश होती है, जो रेनफॉल होता है वो कौन-कौन सा है, उसके बारे में हम लोग डिफिनेशन जानेंगे उसका और उसका, आ, एग्जाम्पल्स के बारे, इसके एग्जाम्पल्स जानेंगे। तो आपको पता है कि जब, आ, पानी पे जब, आ, सूरज की किरणें पड़ती हैं, यानी कि जब पानी गर्म होता है तो वो क्या होता है, इवेपोरेट हो जाता है, मतलब कि ये ऊपर उठने लगता है पानी, ठीक है। आ, अगर आप कभी देखोगे तो गैस में अगर वो पानी बॉयल हो रहा है तो उसका स्टीम निकलता है, यानी कि वो पानी गर्म होकर के ऊपर उठने लगता है। अब आपको पहले से ही पता है कि जो हवा है उसमें वाटर वेपर्स देखने को मिलता है। हम लोग इसी क्लास के पिछले चैप्टर्स में बात कर चुके हैं कि एयर में वाटर वेपर्स होता है, ठीक है। ये वाटर वेपर्स 0% भी हो सकता है, यानी कि ह्यूमिडिटी एकदम कम होगा, या 4% भी हो सकता है, यानी कि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होगा। अब ह्यूमिडिटी क्या होता है तो उसके बारे में भी हम लोग पहले ही बातें कर चुके हैं। अब जो एटमॉस्फेयर है उसमें मेनली जो वाटर होता है वो तीन तरीके से प्रेजेंट होता है। पहला होता है गैसियस फॉर्म में, ठीक है, दूसरा होता है लिक्विड फॉर्म में और तीसरा होता है सॉलिड फॉर्म में। तो ह्यूमिडिटी के बारे में तो पहले भी बातें हो चुकी हैं, बट आपका, उम, रिफ्रेशमेंट के लिए या फिर आपको रिवीजन के लिए ह्यूमिडिटी क्या होता है, जो हवा में वाटर वेपर प्रेजेंट हो। जैसे कि अगर, उम, जो गर्म प्रदेश है, जैसे कि हमारा ट्रॉपिकल रीजन हो गया या इक्वेटोरियल रीजन हो गया, वहाँ पे क्या होता है ना, सूरज की रोशनी डायरेक्ट पड़ती है, इसलिए वहाँ पे जो, आ, पानी है उसमें वाटर वेपर ज़्यादा रहता है, और इसलिए जो इक्वेटोरियल रीजन है वहाँ पे वाटर वेपर अगर ज़्यादा होगा हवा में तो ह्यूमिडिटी क्या होगा, वो भी ज़्यादा होगा, ठीक है। और जो शुष्क प्रदेश है, जैसे कि जो, अ, ऊपर चले जाओ पोल साइड, वहाँ पे पानी में, हवा में वाटर वेपर बहुत कम रहता है, इसलिए वहाँ पर ह्यूमिडिटी भी कम रहता है, ठीक है। अब जो एटमॉस्फेयर में एक्चुअल वो अमाउंट ऑफ वाटर वेपर है उसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। मतलब कि एक वॉल्यूम एयर ले लेंगे, यानी कि ले लेते हैं एक क्यूब, अ, एक किलो के जी का आप हवा ले लो, ठीक है, उसमें जितना भी आपका वाटर वेपर होगा, मान लेते हैं 100 ग्राम या फिर 10 ग्राम या 5 ग्राम या 4 ग्राम, उसको हम लोग बोलेंगे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी, ठीक है, पर क्यूबिक मीटर, यानी कि एक मीटर क्यूब में जितना भी आपका वाटर वेपर होगा उसको हम लोग बोलते हैं एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी।
अब जैसे मैंने आपको पहले बताया कि कोई कोई जगह में ह्यूमिडिटी जो है वो ज़्यादा रहता है, यानी कि वाटर वेपर जो है ज़्यादा रहता है और कहीं कहीं पर वाटर वेपर कम रहता है। तो उसी सिचुएशन, उसी तरह से एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कहीं कहीं पे ज़्यादा होगा और कहीं कहीं पे कम होगा। मैंने पहले भी एग्जांपल दिया है, बट बट मैं चाहूँगा कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताओ कि धरती के किस रीजन में एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहेगा नॉर्मली और धरती के किस हिस्से में एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी कम रहेगा नॉर्मली, ठीक है। अब किसी भी एटमॉस्फेयर में जो मॉइस्चर यानी कि जो वाटर वेपर है वो परसेंटेज के हिसाब से अगर रहे, जैसे कि अगर 100 परसेंट हम हवा ले लें उसमें से कितना परसेंट मॉइस्चर रहेगा एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, जैसे कि 30 डिग्री टेम्परेचर पे, 30 डिग्री टेम्परेचर पे किसी भी जगह में एक, एक किलो के जी आपका एक क्यूबिक मीटर अगर हवा है तो उसमें कितना परसेंट मॉइस्चर रहेगा उसको हम लोग बोल सकते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ठीक है। और आप जब देखते हो ना वेदर फॉरकास्टिंग, जब आप, जब आप देखोगे तो उसमें आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी बताता है कि, आ, कि एक तीस डिग्री मान लेते हैं अभी हम लोग यहाँ पर किसी एक, किसी भी एक टेम्परेचर पे जो उसका फुल कैपेसिटी है उसके हिसाब से, उसके रिलेटिव में, उसके रिलेटिव में कितना जो मॉइस्चर है वो प्रेजेंट है परसेंटेज के हिसाब से। यानी कि अगर 30 डिग्री सेंटीग्रेड में, अगर 30 डिग्री सेल्सियस में 100 आपका परसेंट ह्यूमिडिटी रहता, ठीक है, रहता, लेकिन इस सिचुएशन में आज के दिन में अगर वो 30 परसेंट है तो आपका रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या दिखाएगा, 30 परसेंट। अगर रिलेटिव ह्यूमिडिटी कम रहेगा इसका मतलब जो हवा है उसमें नमी कम है, और अगर रिलेटिव ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहेगा इसका मतलब हवा में नमी भी बहुत ज़्यादा है। अब आप यहाँ तक जान ही चुके होंगे कि टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है, यानी कि अगर टेम्परेचर ज़्यादा रहेगा तो ह्यूमिडिटी भी आपका ज़्यादा रहेगा, ठीक है, और अगर टेम्परेचर कम रहेगा तो ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा रहेगा। तो उसी प्रकार से जब हमारा एयर का टेम्परेचर चेंज होता है तो कैपेसिटी जो होता है ह्यूमिडिटी का, रिलेटिव ह्यूमिडिटी का, वो भी इफेक्ट करता है, ठीक है। अगर चेंज होगा तो वो भी चेंज होगा, और अगर कम होगा तो वो भी कम हो सकता है, और अगर ज़्यादा होगा तो वो भी कम होगा, ज़्यादा होगा तो वो भी ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। अब कोई भी हवा यानी कि एक क्यूबिक मीटर अभी हवा लेते हैं, इसमें अगर जिसमें जो इसका फुल कैपेसिटी है, यानी मान लेते हैं कि इसका फुल कैपेसिटी है एक हज़ार लीटर, ठीक है, एक हज़ार लीटर अगर ये वाटर वेपर अपने अंदर रख लिया, इससे ज़्यादा ये होल्ड नहीं कर सकता, यानी कि एक लीटर भी अगर आएगा तो ये गिरने लगेगा पानी इसका, ठीक है। तो इस सिचुएशन में इसको बोलते हैं हम लोग सैचुरेटेड, ठीक है। अब अगर ड्यू पॉइंट का बात करें तो ड्यू पॉइंट ऐसा पॉइंट होता है या फिर ऐसा टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर पे ये सैचुरेशन होने लगेगा। जैसे कि अभी हम बताएँ कि एक मीटर क्यूब या फिर जितना भी हवा लो आप, उसमें जो उसका फुल कैपेसिटी है अगर वो भरने लगे, या अगर जितना भी फुल कैपेसिटी है मॉइस्चर का, वाटर वेपर का, यहाँ पर मॉइस्चर का कंटेन करने का, उसको बोलते हैं सैचुरेटेड एयर। और जो टेम्परेचर पर ये होगा उसको बोलेंगे हम लोग ड्यू पॉइंट, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग Evaporation का और Condensation का। तो Evaporation आपको पता ही होगा कि जब जब सूरज की किरणें या फिर जब हीट किसी भी वाटर वेपर में गिरती है तो वाटर क्या करने लगता है, ऊपर उठने लगता है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं एक तरह से प्रोसेस ऑफ Evaporation. और टेम्परेचर, जो टेम्परेचर जिस पे Evaporation स्टार्ट होता है काम करना, उसको बोलते हैं लैटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन, ठीक है। जिस टेम्परेचर पे, जैसे मान लेते हैं कि ये पानी है, पाँच डिग्री सेल्सियस दिए तो कुछ नहीं हुआ, जरा सा भी नहीं हिल रहा है, पानी ऊपर उठ नहीं उठ रहा है, दस डिग्री में भी नहीं हो रहा है, बीस में भी नहीं हो रहा है, तीस डिग्री जैसे ही आया तो पानी जो है वो ऊपर उठने लगा गर्मी के कारण, ठीक है। जैसे ही पानी यहाँ से ऊपर उठने लगा तो उस टेम्परेचर को बोलेंगे latent heat of vaporisation. Increase, अगर टेम्परेचर में इंक्रीज़ होगा तो वाटर, वाटर का जो आपका वेपराइजेशन है वो भी तेज़ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर टेम्परेचर कम होगा तो वाटर का जो वेपराइजेशन हो रहा है वो भी कम होते जाएगा। अगर सरफेस एरिया ज़्यादा बड़ा कर दिए तो जल्दी जल्दी वेपराइजेशन होगा और Evaporation होगा, और अगर कम कर दिए तो फिर Evaporation जो है वो कम होगा। साथ ही साथ अगर मूवमेंट ऑफ एयर का बात करें, अगर तेज़ी से हवा चल रहा है तो Evaporation जल्दी जल्दी होगा, और अगर धीरे धीरे हवा चल रहा है तो Evaporation बहुत कम कम से होगा, ठीक है। अब वाटर वेपर अगर वाटर बन जाए तो उसको बोलते हैं Condensation. एक एग्जांपल समझो, जैसे हम लोग क्या करते हैं, फ्रिज से पानी निकालते हैं, ठीक है, ठंडा पानी, ठंडा पानी जैसे फ्रिज से निकालते हैं तो आ, अपने रूम में, तो क्या होता है, पानी जो पानी का बॉटल है, ठीक है, पानी का बॉटल जो है उससे क्या होता है, पानी गिरने लगता है, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो बॉटल था वो फ्रिज के अंदर था, वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे था, वो कम टेम्परेचर पे था। जैसे आप उसको बाहर निकाले तो उसका टेम्परेचर में चेंज हुआ और वो जो उसका सेचुरेशन था, वो जो उसका सेचुरेशन था और जो वाटर वेपर था उसके अंदर, वो क्या हुआ, वो पानी बन के गिरने लगा। तो इसी प्रोसेस को हम लोग बोलेंगे Condensation, ठीक है। ऐसा Condensation ये होता है जब जो वाटर वेपर है वो पानी बन के गिरने लगे। एक और एग्जांपल, अगर Clouds है तो Clouds में क्या होता है, वाटर वेपर रहता है, ठीक है, वाटर वेपर रहता है। वाटर वेपर क्या होता है, मान लेते हैं जब उसका क्लाउड का फुल कैपेसिटी है, वो फुल कैपेसिटी अपना पूरा कर लिया, जितना उसमें रह सकता है वाटर वेपर वो उतना रह गया, उसके बाद उसमें नहीं रहेगा। और यहाँ पर क्या हो रहा है, जो हीट है वो चेंज हो रहा है, तो वाटर वेपर क्या हो जाएगा, वाटर बन के वहाँ से गिरने लगेगा, ठीक है। और यहाँ पर जो वाटर वेपर है वो पानी क्यों बन रहा है, क्योंकि यहाँ पर वो कूल हो जा रहा है, ठंडा हो जा रहा है, ठीक है। इसलिए उसका जो वाटर वेपर जो क्लाउड है उसका वाटर वेपर होल्ड करने का जो कैपेसिटी है वो कमते जा रहा है। इस प्रकार से Condensation यहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, Condensation यहाँ पर हो रहा है। अब Condensation तो समझ गए, यहाँ पर वाटर वेपर जो है वो पानी बन के गिर रहा है, लेकिन यही वाटर वेपर अगर पानी के जगह, पानी तो एक लिक्विड है, अगर वो सॉलिड बन जाए, जैसे कि आपका स्नो हो गया, ठीक है, तो इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं सब्लिमेशन। यानी कि जो वाटर वेपर था वो पानी नहीं बन के सॉलिड बन गया, सॉलिड बन गया, और सॉलिड बनने का जो प्रोसेस है उसको बोलते हैं हम लोग सब्लिमेशन।
अब Condensation प्रोसेस तो समझ गए हम लोग। अब कुछ कुछ चीज़ें जो Condensation को इफेक्ट करती है, जैसे कि Condensation जब एक तरह से ऐसे हो सकता है कि जब सेचुरेशन पॉइंट उसका आगे बढ़ जाए या ड्यू पॉइंट जैसे हम लोग पढ़े, अगर वो ड्यू पॉइंट आज आगे हो जाए तो ड्यू पॉइंट पे पहुंच जाए तो वहाँ पे Condensation होगा, यानी कि वाटर वेपर जो है वो पानी बन के गिरने लगेगा, ठीक है। दूसरा बात है कि Condensation जो है वो कूलिंग से भी होता है, मतलब जो जैसे कि फ्री एयर में नॉर्मल जब हवा चल रही होती है तो उसमें Condensation कैसे होता है, जो अगल बगल का जो हवा है या जो अगल अगल बगल का जो एटमॉस्फेयर है उस वो ठंडा है और उसके अंदर जो क्लाउड के अंदर जो चीज़ें हैं वो गर्म है, तो इस सिचुएशन में टेम्परेचर यहाँ पर चेंज हुआ और वो क्या होगा, तो तो Condensation यहाँ पर कैसे होगा, जो अगल बगल का कोल्डर एयर है या जो या जो कूलिंग है अगल बगल का, उसके कारण यहाँ पर Condensation आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद Condensation होता है जब टेम्परेचर, जैसे हम बताएं टेम्परेचर जो है वो रिड्यूस कर देगा ड्यू पॉइंट को, ठीक है। दूसरा बात जो वॉल्यूम है, टेम्परेचर है वो जो है कम हो जाए, यानी कि ज़्यादा बड़ा अगर क्लाउड है उसमें अगर हमारा पार्टिकल्स है और ये कमने लगेगा, क्लाउड का जो वॉल्यूम है वो कमने लगेगा, वो धीरे धीरे कमते कमते छोटा होने लगेगा, तो उस सिचुएशन में Condensation होगा, वहाँ पे बारिश होने लगेगी, ठीक है। अगर मॉइस्चर और उठने लगेगा तो क्या होगा, यहाँ पे सेचुरेशन जो इसका था, जो इसका लिमिट था सॉलिड लीटर का, वो जो है वो आ, भरने लगेगा। और जैसे मान लेते हैं अंठानवे, निन्यानवे, सौ, जैसे ही एक सौ हुआ इससे पानी गिरना शुरू हो गया, तो ये Condensation का एक तरह से इफेक्ट करता है। अब जब Condensation हो गया तो वो मेनली दो, दो तीन तरीके का फॉर्म लेता है, जैसे कि एक ड्यू हो गया, एक Frost हो गया, एक फॉग हो गया, क्लाउड हो गया, मिस्ट हो गया, ठीक है। इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करते हैं। अब ड्यू क्या होता है, तो आप सुनने होंगे अगर क्रिकेट मैच आप देखते होंगे और इंग्लिश कमेंट्री सुनते होंगे कभी, तो वहाँ पे और रात का अगर क्रिकेट मैच हो रहा है खासकर आईपीएल वगैरह, तो उसमें ड्यू ड्यू बहुत बोला जाता है, ठीक है, बोला जाता है बहुत ज़्यादा ड्यू ड्यू। तो ड्यू आखिर होता क्या है, तो देखिए जब क्लाउड से जब चीज़ें गिरती है, मतलब वाटर यहाँ पर गिर रहा है, मॉइस्चर यहाँ पर जो गिर रहा है, वो मॉइस्चर जा कर के जा कर के वो डायरेक्ट मतलब कोल्ड सरफेस पे नहीं, बल्कि वो जा कर के सॉलिड ऑब्जेक्ट में, मतलब सॉलिड चीज़ों पे जा कर के अटक जाए या फिर रुक जाए, तो उसको बोलेंगे हम लोग ड्यू, ठीक है। Cooler surfaces of solid object. अब होता क्या, रात में जो चीज़ें होती है वो ठंडा हो जाती है, जैसे कि घास है या फिर स्टोन है, वो क्या हो गया, वो ठंडा हो गया। अब ऊपर से जब मॉइस्चर जब गिर रहा है, ठीक है, Condensation के कारण जब मॉइस्चर गिर रहा है, वो या तो स्टोन पे जाके गिरेगा जो कि एक तरह से ठंडा है, या वो ग्रा ग्लास ग्रास का ब्लेड पर गिरेगा। ग्रास का ब्लेड क्या होता है, जैसे घास होता है ना, तो ऊपर वाला जो ब्लेड होता है, मतलब एकदम पतला जैसा जो रहता है, उस पर जाके गिरेगा तो वो ग्रास ब्लेड हो गया, या फिर प्लांट का लीव्स पे गिरेगा। तो इन सब चीज़ों को हम लोग ड्यू बोलते हैं, ठीक है। अगर ड्यू फॉर्मेशन करना है, मतलब ड्यू अगर बनना चाहिए, तो उसके लिए क्या होना चाहिए, एकदम क्लियर स्काई, यानी कि क्लाउड नहीं होगा, ठीक है, काम एयर, तेज़ी से हवा नहीं बहेगा। अगर तेज़ी से हवा बहेगा तो क्लाउड उसको सॉरी तेज़ी से हवा अगर बहेगा तो हवा क्या करेगा, Clouds को बाहर ले जाएगा, तो इसलिए काम एयर, हवा तेज़ी से नहीं बहना चाहिए। साथ ही साथ हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी, इसका ये क्यों, क्योंकि अगर हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी रहेगा तो वहाँ पर मॉइस्चर बनेगा, वहाँ पे Condensation जल्दी जल्दी होगा, ठीक है, और वहाँ पे Condensation होने के कारण जो Dew है वो गिर सकता है। उसके बाद कोल्ड एंड लॉन्ग नाइट, अगर कोल्ड ठंडी रात होगी और लंबी रात होगी, इसके कारण से क्या होगा, यहाँ पर काम एयर रहेगा, ठंडा स्काई रहेगा, तो ज़्यादा चांसेस बनेगा Dew को गिरने के लिए। और Dew का फॉर्मेशन के लिए एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो Dew पॉइंट है वो फ्रीजिंग पॉइंट्स के ऊपर रहे, क्योंकि अगर फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे रहेगा तो वो Dew नहीं बन के वो एक तरह का Frost बन जाएगा, ठीक है, वो Frost बन जाएगा। और अभी हम लोग Frost के बारे में पढ़ते हैं। तो Frost क्या होता है, वो कोल्ड सरफेस पर गिरेगा, ठीक है, और यहाँ पर Condensation जो है वो फ्रीजिंग पॉइंट यानी कि जीरो पॉइंट से कम होगा, ठीक है। तो Dew पॉइंट क्या होता था, जीरो डिग्री सेल्सियस से अगर ऊपर में यहाँ पर Condensation होगा ठंडी जगह पर तो उसको बोलेंगे Dew, और जीरो डिग्री सेल्सियस से यानी कि जब, जब पानी जो है वो आइस बन जाता है उससे नीचे अगर होगा Condensation तो उसको बोलेंगे हम लोग Frost, ठीक है। अब Frost जो है वो कैसे बनता है, तो Frost बनने के लिए जो मॉइस्चर जो ऊपर से गिर रहा है ना, वो क्या होगा, वो वाटर नहीं बन के आइस क्रिस्टल्स आएगा, यानी कि आइस का छोटा छोटा दाना आएगा, ठीक है, तो उसको हम लोग Frost बोलेंगे। अगर Frost बनना है तो उसके लिए कंडीशन क्या क्या होना चाहिए, सबसे पहले जो Dew का कंडीशन था यानी कि लॉन्ग एंड क्लियर नाइट, हवा तेज़ी से नहीं चलना चाहिए, साथ ही साथ आ, जो स्काई है वो क्लियर होना चाहिए, उस पर Clouds नहीं होना चाहिए, ठीक है। और जो टेम्परेचर है, एयर का टेम्परेचर, वो फ्रीजिंग पॉइंट से कम हो, यानी कि जीरो डिग्री सेल्सियस से कम हो, तब ना आप देखो कश्मीर के साइड में क्या गिरता है, Frost गिरता है, ठीक है। अब Fog और Mist का बात करते हैं। तो देखो इसमें क्या हो रहा है ना कि किसी भी एयर मास, एयर मास क्या होता है, बहुत बड़ा बड़ा, मतलब पंद्रह बीस तीस चालीस पचास साठ किलोमीटर लंबा लंबा जो Clouds होता है, जिसका टेम्परेचर सेम हो, प्रेशर सेम हो, तो उस प्रकार से उसको बोलते हैं एयर मास, ठीक है। तो एयर मास जब किसी भी एयर मास का टेम्परेचर अचानक से चेंज हो जाए, ठीक है, अचानक से चेंज हो जाए, कैसे अचानक से चेंज होगा, या तो वहाँ साइक्लोन आ गया, या फिर वहाँ पर कोई ठंडा हवा चल गया, जैसे कि अभी अमेरिका में बॉम्ब साइक्लोन चल रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो एयर मास है उसका टेम्परेचर अचानक से चेंज अगर हो जाएगा तो क्या होगा, तो Condensation जो है वो तुरंत होने लगेगा, जल्दी जल्दी, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, जो टेम्परेचर है वो चेंज हो जा रहा है, ठीक है। और टेम्परेचर चेंज होने के कारण जो उसका सैचुरेशन पॉइंट था वो जल्दी से ब्रीच हो जा रहा है, सैचुरेशन पॉइंट उसका ख़त्म हो जा रहा है। सैचुरेशन पॉइंट ख़त्म होने के कारण Condensation जो है वहाँ पर फाइन डस्ट पार्टिकल्स पे हो रहा है, यानी कि एकदम छोटा छोटा जो पार्टिकल हमारा एटमॉस्फेयर में घूमते रहता है उसमें Condensation हो रहा है। अब जब Condensation हो रहा है तो Fog क्या होगा, Fog जो है वो Clouds जो है वो नीचे नीचे आ जाएगा, यानी कि एटमॉस्फेयर का एकदम नीचे सतह तक आएगा, हम लोग का ज़मीन तक पहुँच जाएगा Clouds, तो इसी को हम लोग बोलते हैं Fog, ठीक है।
अब फॉग के कारण क्या होता है, जो हमारा, अब देखो अभी आप देख रहे हो अपने आंखों से बहुत दूर दूर तक, तो इसके कारण यहाँ पर क्या हो रहा है कि हम बहुत दूर तक देख रहे हैं क्योंकि यहाँ पर Clouds नहीं है। अगर Clouds आ जाएगा यानी कि फॉग आ जाएगा तो क्या होगा, हमारा जो, जो देखने का क्षमता है वो कम हो जाएगा, ठीक है। और मिस्ट अगर आ जाएगा तो हमारा देखने का क्षमता बहुत कम हो जाएगा। अब जो अर्बन एरियाज़ है, जैसे कि शहरी, जहाँ पर शहर, शहर वाला जो एरियाज़ है वहाँ पे क्या होता है, बहुत सारा फैक्ट्रीज़ वगैरह है, कार वगैरह चलता है, तो उसके कारण स्मोक बहुत ज़्यादा निकलता है, और स्मोक जगह ज़्यादा निकलता है तो वहाँ पे फॉग और स्मोक मिल करके बनाते हैं स्मॉग। स्मॉग जो है वो बहुत ज़्यादा हम लोगों के लिए हार्मफुल है। दिल्ली वाला एरिया में आप देख लो स्मॉग कितना है, ठीक है। अब फॉग और मिस्ट में क्या डिफरेंस है, तो फॉग में, आ, मिस्ट में क्या होता है, जो फॉग से ज़्यादा मॉइस्चर रहता है, यानी कि फॉग से ज़्यादा नमी आपका मिस्ट में होता है और मिस्ट से कम नमी होता है फॉग में, ठीक है। अब मिस्ट जो है वो नॉर्मली पहाड़ वाले एरिया में देखने को मिलता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो वार्म एयर जो ऊपर चढ़ता है, याद रखो वार्म एयर ऊपर चढ़ता है और ठंडा एयर नीचे गिरता है या फिर वो ऊपर नहीं चढ़ता है, ठीक है। तो वार्म एयर जो स्लोप्स के ऊपर जा रहा है वो कोल्ड सरफेस से मिलता है, तो यहाँ पर टेम्परेचर अचानक से उसका डिक्रीज़ कर जाता है एयर मास का, ठीक है। तो इस प्रकार से वहाँ पे आपको, अ, मिस्ट देखने को मिलता है, ठीक है। मिस्ट में जो, अ, जितना भी न्यूक्लियाई है, मतलब छोटा-छोटा जो पार्टिकल्स है, ठीक है, उसका मॉइस्चर जो है वो थिकर लेयर का होता है, यानी कि मोटा-मोटा उसका लेयर बनता है एज़ कंपेयर टू फॉग। और फॉग जो है वो फॉग नीचे में होता है, यानी कि ड्रायर एरियाज में होता है, वो पहाड़ों पे नहीं होता है, ठीक है। और, अ, वहाँ पे होता है जहाँ पर वार्म करंट ऑफ एयर जो है वो कोल्ड करंट से कांटेक्ट में आ जाए। सेम कहानी मिस्ट और फॉग का सेम ही कहानी है, लेकिन फॉग मिस्ट जो है वो पहाड़ पे होता है और फॉग जो है वो स-, दिल्ली वाला एरियाज या फिर समतल एरियाज में होता है जहाँ पर पहाड़ वहाड़ नहीं हो, ठीक है। फॉग जैसे हम बताया Clouds है, मिनी Clouds है, ठीक है। और ये, अ, तब उसका Condensation होता है जब उसका जो न्यूक्लियाई है वो डस्ट से या स्मोक से या फिर सॉल्ट पार्टिकल से उसको मिल जाए और वहाँ पर Condensation हो जाए और वहाँ पर वाटर वेपर जो है वो गिरना शुरू हो जाए, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं Clouds के बारे में। तो Clouds देखो आप, क्लाउड जब आप देखते हो ना तो ये चार तरीके का होता है। एक होता है साइरस, एक होता है क्यूमुलस, एक होता है स्ट्रेटस, एक होता है निम्बस। लेकिन सबसे पहले क्लाउड क्या होता है, तो क्लाउड एक मास होता है वाटर ड्रॉपलेट्स का, एकदम छोटा छोटा, मतलब एकदम ten to the power minus six metre, ten to the power minus ten metre, इतना छोटा छोटा पार्टिकल्स का आपको एक इकट्ठा ग्रुप मिलता है, ठीक है। और वो ग्रुप जो एक मास कंटेन करता है उसको बोलते हैं हम लोग Clouds, ठीक है। Clouds जो है वो बहुत ऊंचाई पे देखने को मिलता है, ठीक है, और ये अलग-अलग ऊंचाई पर बनता है, ठीक है, अलग-अलग ऊंचाई पर बनता है। उस बेसिस पे उसका हाइट के बेसिस पे, उसका एक्सपेंस यानी कि कितना दूर दूर तक जाता है, उसका डेंसिटी क्या है, उसका ट्रांसपेरेंसी क्या है, इन सब चीज़ों के हिसाब से चार तरीके से हम लोग क्लाउड को जैसे बताया डिफ्रेंशिएट करते हैं, साइरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस और निम्बस। पहले हम लोग बात करते हैं साइरस। तो साइरस जो है वो ज़मीन से यानी कि जहाँ पर हम लोग रह रहे हैं उससे आठ आठ हज़ार से बारह हज़ार किलोमीटर की दूरी पर जो क्लाउड्स बनते हैं उसको बोलते हैं हम लोग साइरस। ये बहुत पतले होते हैं और ये एक तरह सा फेदरी अपीयरेंस, यानी कि जैसे आप किसी फेदर को देखे हो, किसी पंख को, किसी बर्ड के पंख को, तो उस तरह का ये अपीयरेंस होता है और ये हमेशा वाइट होता है कलर में देखने का, ठीक है। आ, अच्छा, मैं आपको साइरस, क्यूमुलस, स्ट्रेटस और निम्बस चारों का मैं फ़ोटो आपको दिखाता हूँ इसी लेक्चर में। उसके बाद क्यूमुलस का अगर बात करें तो क्यूमुलस क्लाउड जो है वो धरती से कुछ चार हज़ार से सात हज़ार का मीटर यानी कि चार किलोमीटर से सात किलोमीटर की ऊंचाई पर देखने को मिलता है। ये पैचेस में होता है, यानी कि यहाँ पर एक हो गया, ठीक है, फिर यहाँ पर हो गया, इस प्रकार से। और इनका जो बेस होता है वो एकदम फ्लैट होता है। स्ट्रेटस का बात करें तो स्ट्रेटस जो है वो ज़्यादा ये जो है वो लेयर्ड होता है, मतलब कि यहाँ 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 अलग अलग डिस्टेंस पे आपको स्ट्रेटस देखने को मिलता है, ठीक है। ये नॉर्मली अगर लॉस ऑफ हीट हो गया या फिर एयर मास मिल गया, यानी कि हाई टेम्परेचर का एयर मास लो टेम्परेचर के एयर मास से मिल गया तो क्या होगा, हाई वाला ऊपर चला जाएगा, लो वाला नीचे चला जाएगा। तो इसका अलग अलग डिस्टेंस पे आपको देखने को मिलेगा, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, चार किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, इस तरह का जो डिस्टेंस वाला क्लाउड्स होगा उसको स्ट्रेटस बोलेंगे। निम्बस क्लाउड का बात करें तो निम्बस क्लाउड या तो ब्लैक होगा या फिर डार्क ग्रे होगा। देखो निम्बस का मतलब होता है नींबू, आप समझ ऐसे निम्बस मतलब नींबू। अब आप नींबू को निचोड़ोगे तो उससे क्या निकलेगा, रस निकलेगा। उसी प्रकार निम्बस क्लाउड से हमेशा बारिश होता है, ठीक है। ये मिडिल लेवल पे होता है या फिर सरफेस के एकदम नीचे होता है। ये बहुत ज़्यादा डेंस होता है, यानी कि बहुत ज़्यादा घना होता है और इस पर सन रेज जो है वो आते जाते रहते हैं, मतलब आपको ये क्लाउड के ऊपर भी आपको सन दिखेगा। लेकिन अगर आप क्यूमुलस देखो या फिर आप साइरस देखो या स्ट्रेटोस देखो तो उसमें आपको ये क्लाउड के ऊपर सन नहीं दिखेगा, यानी कि वो जो सन है उसको ढक लेता है, ठीक है। कभी-कभी क्लाउड जो है वो बहुत नीचे आ जाता है और ऐसे लगता है हम लोग को कि हम लोग उसको छू सकते हैं, ठीक है। निम्बस क्लाउड का कोई शेप नहीं होता है, ओके। तो ये देखो, ये मैंने लिया है साइंस नोट से और मैंने इसका स्क्रीनशॉट मारा हुआ है क्रोम से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये है ज़मीन हम लोगों का, ठीक है, यहाँ पे अर्थ जहाँ पे हम लोग रहते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या बात कर रहे थे, हम लोग साइरस के बारे में बात कर रहे थे। ये है साइरस, एकदम फेदर टाइप का देखने को मिल रहा है ना। उसके बाद निम्बो स्ट्रेटस जिससे बारिश होता है, ये देखो डार्क ग्रे या फिर ब्लैक देखने को मिल रहा है। उसके बाद बात की थी हम लोग स्ट्रेटस के बारे में। स्ट्रेटस देखो अलग अलग, एल्टो स्ट्रेटस, साइरो स्ट्रेटस, स्ट्रेटोक्यूमुलस और स्ट्रेटस, अलग अलग हाइट पे आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और आखिर में हम लोग बात किए थे क्यूमुलो के बारे में, तो आ, तो क्यूमुलस अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखो क्यूमुलस जो है वो नीचे भी है, ठीक है, और ऊपर भी है। और ये कैसा एक तरह से आप समझ लो इसको एक बम जिससे जैसे बम फटता है ना तो उस प्रकार से जो बनता है आपका जो सीन बनता है उस प्रकार से क्यूमुलस भी आपको देखने को मिलता है। ये अलग अलग हाइट पे, जैसे कि नीचे भी है और ऊपर भी है। साइरस जो बहुत ऊपर रहता है आठ किलोमीटर के आसपास, स्ट्रेटस अलग अलग हाइट पे रहता है, निम्बो स्ट्रेटस नॉर्मली तीन चार किलोमीटर के आसपास या दो तीन किलोमीटर के आसपास ये रहता है, ठीक है। तो ये था आपका अलग अलग टाइप का Clouds. अब इन चारों का जो ऐसे हम लोग दस अभी यहाँ पे देख रहे थे हम लोग दस Clouds था, तो उसी प्रकार से इन चारों को अगर हम लोग अलग कर दें तो इस पर जो है दस बन जाएगा, ठीक है। कैसे देखो, हाई Clouds जिसमें आ गया साइरस, साइरोस्ट्रेटस, साइरोक्यूमुलस। मिडिल Clouds में अल्टो स्ट्रेटस, अल्टो क्यूमुलस। अल्टो का मतलब होता है मिडिल, ठीक है। उसके बाद साइरो जो है वो हाई पे रहेगा और लो पे आएगा आपका स्ट्रेटोक्यूमुलस और निम्बो स्ट्रेटस, ठीक है। तो ये सब था अपना Clouds. अब बात करते हैं हम लोग Precipitation. तो Precipitation क्या होता है? अब देखो जो Clouds है तो Clouds में हमेशा क्या हो रहा है, कंटिन्यूअस Condensation हो रहा है, यानी कि वहाँ पे वाटर वेपर जो है वो जमा होते जा रहे हैं, जमा होते जा रहे हैं, जमा होते जा रहे हैं, ठीक है। एक समय आएगा जब Clouds जो है वो और ज़्यादा वाटर वेपर होल्ड नहीं कर पाए, जैसे हम लोग स्टार्टिंग में बात कर रहे थे सैचुरेशन का, ठीक है। अब सैचुरेशन होने के बाद क्या होगा, वो वाटर वेपर नीचे गिर जाएगा, या तो वो पानी के तौर पे गिरेगा या फिर वो स्नोफॉल के तौर पे गिरेगा। तो इस प्रकार का जो Condensation होता है जहाँ से मॉइस्चर निकलता है उसको बोलते हैं हम लोग Precipitation, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, Precipitation. ये या तो लिक्विड फॉर्म में होगा या फिर सॉलिड फॉर्म में होगा, गैस का फॉर्म में नहीं हो सकता है। जो अगर पानी गिरा तो उसको हम लोग बोलेंगे रेनफॉल, और अगर जीरो डिग्री सेल्सियस यानी कि पानी जो है वो क्या बन जाएगा यहाँ पर आइस, तो जीरो डिग्री सेल्सियस से अगर कम का टेम्परेचर में गिरा तो उसको बोलेंगे हम लोग यहाँ पर स्नोफॉल, ठीक है। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्नोफॉल। मॉइस्चर जो है वो हेक्सागोनल क्रिस्टल में गिरता है, यानी कि छः साइड वाला क्रिस्टल्स में गिरता है, ठीक है। और ये जो है वो स्नो का फ्लेक्स होता है, मतलब छोटा छोटा पार्ट होता है, ठीक है। अब रेन हो गया, स्नो हो गया, एक और होता है उसको बोलते हैं हम लोग स्लीट, एक और होता है उसको बोलते हैं हम लोग हेल। जो हेल है वो बहुत कम होता है और स्लीट जो है वो काफ़ी होते रहता है। अब स्लीट क्या होता है, स्लीट जो है वो फ्रोजन रेन ड्रॉप्स है, यानी कि ऐसा रेन ड्रॉप जो कि हवा में आते आते धरती पे जम गया, ठीक है। और स्नो वाटर जो है वो रीमेल्ट हो, रिफ्रोज हो गया, यानी कि वो फिर से फ्रोज हो गया। अब जब हवा उससे कांटेक्ट में आता है तो एबव फ्रीजिंग पॉइंट, यानी कि जब हवा है वो गर्म हवा उससे जाकर के टच हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, जो Precipitation होगा वो स्लीट के फॉर्म में होगा, ठीक है। जो जैसे पानी आ रहा था वो जम गया हवा में ही, ठीक है। अब हवा यहाँ नीचे धरती पर भी चल रही है, अब वो क्या कर रहा है, वो जो हवा है वो एबव फ्रीजिंग पॉइंट है और वो सब फ्रीजिंग लेयर को हटा देता है, नियर द ग्राउंड उसको हटा देता है। इस सिचुएशन में जो प्रेसिपिटेशन होता है उसको बोलते हैं हम लोग स्लीट। अब रेन ड्रॉप्स जो कि वार्मर एयर को छोड़ के नीचे आता है, कोल्डर एयर को एक तरह से कोल्ड एयर से इनकाउंटर करता है, इस प्रकार से वह फिर से सॉलिडिफाई हो जाता है और स्मॉल पैलेट्स में बन जाता है, ठीक है, not bigger than rain drops जिससे वो बना था। जैसे देखो होता क्या, ऊपर से वहाँ से बारिश, बारिश के तौर पे आ रहा है और वहाँ पे जम गया, जमने के बाद यहाँ पे हवा जा रहा है, ठीक है, हवा जो कि जो कि फ्रीजिंग पॉइंट से हवा में यानी कि 10-15 डिग्री सेल्सियस का है, यहाँ पर ये रेन ड्रॉप्स बन गया, ठीक है। रेन ड्रॉप्स जैसे ही बना तो ये गर्म हवा को छोड़ के नीचे आया, नीचे जो हवा है ये इससे ठंडा है, यानी कि अगर 10 डिग्री का है मान लेते हैं तो ये 8 डिग्री सेल्सियस का है, ठीक है, तो ये इससे ठंडा है। अब ये हब जो रेन ड्रॉप था ये फिर से जम गया और ये जो जम गया वो ब-, इतना बड़ा नहीं जमता जितना बड़ा कि स्नो हो, लेकिन इतना छोटा भी, इतना बड़ा नहीं बनता जित-, जमता जितना बड़ा कि रेन ड्रॉप था जहाँ से वो पहले बन के आ रहा था। यानी कि अगर पहले वो 1 मीटर का था, एग्जाम्पल दे रहे हैं, 1 मीटर का था, तो नीचे में ये 10 सेंटीमीटर का बनेगा। तो इस प्रकार से जो होता है उसको बोलते हैं हम लोग स्लीट, ठीक है। अब कभी-कभी क्या होता है, जो ऊपर से, आ, जो रेन ड्रॉप्स आ रहा था ना, तो वो क्लाउड से नीचे गिरने के बाद सॉलिडिफाई हो जाता है और वो सॉलिड पीसेस में बन जाता है, गोल गोल सॉलिड पीस ऑफ आइस में वो बन जाता है और वो सरफेस का अर्थ, अर्थ का जो सरफेस है उस पर पहुंचता है और उसको बोलते हैं हम लोग हेल स्टोन्स, ठीक है। ये रेन वाटर से बनता है जो कि कोल्डर लेयर से पास हो रहा हो। हेल स्टोन्स जो है वो अलग-अलग एक ही कंसेंट्रिक आइस का बना होता है, यानी कि एक आइस इसके ऊपर दूसरा आइस, दूसरा आइस, तीसरा आइस, इस तरह का जो आइस बनता है उसको बोलते हैं हेल स्टोन। अब रेनफॉल का बात कर लें जो कि हम लोग के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, तो रेनफॉल तीन तरीके का होता है। रेनफॉल यानी कि बारिश, ठीक है, तीन तरीके का होता है, कन्वेक्शनल, दूसरा आता है ओरोग्राफिक और आता है रिलीफ, अ, ओरोग्राफिक और आता है एक Cyclonic Rainfall, ठीक है। कन्वेक्शनल रेनफॉल क्या होता है, यहाँ पर बारिश जो है, सॉरी जो पानी है वो हीट हो रहा है, यानी कि गर्म हो रहा है। गर्म होने के कारण जो पा-, पानी है वो ऊपर उठ रहा है, ऊपर उठ रहा है और वो लाइट बन करके ऊपर, मतलब जो हल्का बन करके वो ऊपर जा रहा है। ऊपर जाने के बाद वहाँ पर क्या होगा, Clouds बनेगा, ठीक है। Clouds बनने के बाद वहाँ पर धीरे धीरे पानी जो है वो ऊपर उठते जाएगा, ऊपर उठते जाएगा, Clouds बनते जाएगा, Clouds बनते जाएगा। एक समय आएगा जब Clouds के पास इतना, जैसे हम बताए भी सैचुरेशन पॉइंट, फिर से अगेन सैचुरेशन पॉइंट, जो Clouds है उसके पास इतना क्षमता नहीं रहेगा कि वो सारे जो वाटर वेपर, उम, पहुँच गए हैं Clouds के पास उसको सारे को इकट्ठा करके रख सके। इस सिचुएशन में क्या होगा, यहाँ पर बारिश होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये मेनली आपको कब, अ, देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है नॉर्मली जब, अ, दिन में जब गर्मी हो ज़्यादा, मतलब कि दिन में अगर ज़्यादा गर्मी होगा तो क्या होगा, यहाँ पर, अ, ज़्यादा पानी हीट होगा और ज़्यादा वो हीट होकर के ज़्यादा Clouds में बनेगा और Clouds में बनने के बाद वहाँ से बारिश होने की संभावनाएँ बढ़ जाती है। ये ज़्यादा आपको इक्वेटोरियल रीजन में देखने को मिलता है और कुछ-कुछ कॉन्टिनेंट के इंटीरियर पार्ट्स में, खास करके नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लैंड है, लैंड जल्दी जल्दी हीट हो जाता है, इसलिए यहाँ पर Clouds बनेगा और बारिश होगा और कन्वेक्शनल रेनफॉल हो सकता है। साथ ही साथ इक्वेटोरियल रीजन में भी सेम सिचुएशन है कि वहाँ पर जो सूर्य की किरणें ज़्यादा जाती है और जो है हीट जो है वो ज़्यादा बनता है, हीट ज़्यादा बनने के कारण वहाँ पर क्लाउड जल्दी जल्दी बनता है और वहाँ पे कन्वेक्शनल रेनफॉल हो सकता है। दूसरा आता है Orographic Rainfall. देखो ये है पहाड़, पहाड़ में क्या होगा, यहाँ से गर्म हवा जो है वो ऊपर उठेगा, गर्म हवा ऊपर उठेगा किस सहारे, इस सहारे, मतलब कि पहाड़ का सहारा लेकर के ये गर्म हवा ऊपर उठेगा और यहाँ पर उठने के बाद क्या होगा, तो यहाँ पर ये जो हवा है ये फैलने लगेगा, यहाँ पर ये Clouds बनने लगेगा और यहाँ पे चूँकि ठंडा है तो इसे कांटेक्ट में आने के बाद यहाँ Condensation शुरू हो जाएगा, ठीक है। कोल्डर एयर से ये कांटेक्ट में आया, इसलिए यहाँ पर Condensation होगा और Condensation होगा, बादल बनेगा, यहाँ पर बारिश होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ये क्या करता है ना कि ऐसे जब हम लोग देखें यहाँ पर कि ये हवा ऊपर उठा, यहाँ पर बारिश बना, इस एरिया में ही बारिश हुआ, ये एरिया सूखा रह गया, ठीक है, ये एरिया जो है वो सूखा रह जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं एक तरह से, अ, रेन शैडो एरिया बोलते हैं इसको। ये जो पार्ट था इसमें बारिश नहीं हुआ, इसको हम लोग बोलेंगे रेन शैडो एरिया, ठीक है। और, अ, इस तरह का जो रेनफॉल होता है उसको हम लोग जैसे बताया अभी, अ, Orographic Rainfall भी बोलते हैं या फिर रिलीफ रेनफॉल भी बोलते हैं, ठीक है। और जिस साइड में ये खासकर कहाँ होता है, उत्तराखंड कश्मीर वाला एरिया में देखने को मिलता है आपको। जिस साइड में बारिश हुआ यहाँ पे बहुत भयंकर बारिश भी कभी-कभी हो सकता है, लेकिन इस साइड में बारिश ही नहीं होगा। वेस्टर्न घाट वाले पार्ट देखो, अब आप मुझे क्वेश्चन है मेरा, आप उसका आंसर दो। मुंबई वाले रीजन में ज़्यादा बारिश होता है लेकिन पुणे वाले रीजन में कम बारिश होता है, इसका क्या कारण है, ठीक है। Cyclonic Rainfall के बारे में हम लोग बात कर ही चुके हैं चैप्टर 10 में, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग रेनफॉल का वर्ल्ड में कैसा डिस्ट्रीब्यूशन है। तो देखो ये हमारा अगर अर्थ है, ठीक है, ये हमारा अगर अर्थ है, ये वाला इक्वेटोरियल रीजन हो गया, ये वाला पोल्स हो गया, ये वाला भी पोल्स हो गया। तो जैसे हम लोग इक्वेटोरियल से, इक्वेटोरियल रीजन से पोल्स की ओर जाते हैं, रेनफॉल जो है वो नॉर्मली घटते जाता है, ठीक है, घटते जाता है। जैसे कि इक्वेटोरियल वाला रीजन में यहाँ पर ज़्यादा रेनफॉल होगा, यहाँ पे कम हो, यहाँ पे कम होगा, यहाँ पे और कम होगा, यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा कम होगा। तो इस प्रकार से ये जो है वो ग-, गिरते जाता है, ठीक है। कोस्टल एरियाज़ में ज़्यादा बारिश होता है और इंटीरियर कंटिनेंट में वो ज़्यादा होता है। जैसे कि ये अगर इंडिया है, ठीक है, ये अगर इंडिया है तो यहाँ पर ज़्यादा बारिश होगा और यहाँ मतलब दिल्ली वाले रीजन में, झारखंड वाले रीजन में कम बारिश होगा, ठीक है। रेनफॉल जो है वो ओशियंस में ज़्यादा होता है, लैंड मासेस में कम होता है। ओशियन में ज़्यादा होगा क्यों? क्योंकि यहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा है, पानी होगा, बारिश बनेगा, वहीं पर अपने वो लोग खेलते रहेगा, ठीक है। पानी बने, बारिश गिरे, वाटर साइकिल वहाँ पे चलते रहता है। फिर 35 डिग्री से 40 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड में जो है और, अ, साउथ लैटिट्यूड में जो है वहाँ रेन ज़्यादा गिरता है ईस्टर्न कोस्ट में, ठीक है। और ये वेस्ट की ओर जाते आते यहाँ पर घटने लगता है, इस कारण से वहाँ पर वेस्ट में कम बारिश होता है, ईस्ट साइड में ज़्यादा बारिश होता है। पैंसठ डिग्री, पैंतालीस डिग्री से पैंसठ डिग्री नॉर्थ साउथ का अगर बात करें तो यहाँ पर वेस्टर्लीज आता है, शायद आपको पता ही होगा। वेस्टर्लीज आने के कारण यहाँ पर रेनफॉल जो है वो पहले वेस्टर्न मार्जिन में होता है और फिर ये जो है ईस्टर्न मार्जिन की ओर जाते रहता है और इस प्रकार से वहाँ पर, अ, जो रेनफॉल है वो घटते जाता है, ठीक है। और जहाँ पर माउंटेन्स होता है वहाँ पे, जैसे कि आप अमेरिका का अगर देखोगे ना, अमेरिका का, तो यहाँ पे रॉकीज़ माउंटेन है, ठीक है। तो इस रीजन में, अ, तो यहाँ पर हमारा अमेरिका था। अमेरिका में आप जब देखो रॉकी माउंटेन, रॉकीज़ माउंटेन, तो रॉकीज़ माउंटेन के इस साइड में ये हमारा कोस्ट यहाँ पे ओशियन है, ठीक है। तो इस साइड में ज़्यादा बारिश होता है और इस साइड में कम बारिश होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से माउंटेन्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कैसे रोल प्ले करता है, अभी ऐसे बताया, रिलीफ रेन के बारे में बात हुआ और ओरोग्राफिक रेन रेनफॉल के बारे में बात हुआ, तो यहीं पर सेम सिचुएशन सेम कंडीशन वहाँ पर लगा दो तो काम हो जाएगा, ठीक है। इक्वेटोरियल बेल्ट में माउंटेन्स का विंड वार्ड स्लोप में, जैसे कि अपना वेस्टर्न कोस्ट में, वहाँ पर जो है वो काफ़ी ज़्यादा बारिश होता है, जैसे कि 200 सेंटीमीटर पर एनम। इंडिया में भी वेस्टर्न घाट का अगर बात करो तो वहाँ पे ज़्यादा बारिश होता है, लेकिन ईस्टर्न घाट में उतना ज़्यादा बारिश नहीं होता है, ठीक है। और जो रेन शैडो जोन है वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा बारिश होता है, वहाँ पर तो आपका डेजर्ट भी बन सकता है, ठीक है। और 50 सेंटीमीटर एक साल में 50 सेंटीमीटर से भी कम बारिश होता है। कहीं कहीं पर जो बारिश है वो एकदम हर साल हर महीने हर दिन एक जैसा होता है, जैसे कि चेरापूंजी हो गया आपका, ठीक है, या मेसन राम हो गया आपका मेघालय वाला रीजन, या फिर कहीं कहीं होता है कि एकदम वेरिएशन हो गया, कभी बहुत ज़्यादा बारिश कभी बहुत कम बारिश, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये अपना था दुनिया भर में जो बारिश का अलग अलग सिचुएशन है वो। मैंने आपसे पूछा है कि मुंबई में ज़्यादा बारिश क्यों होता है, पुणे में कम बारिश क्यों होता है, इसका आप मुझे आंसर दे सकते हो कमेंट सेक्शन में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कुछ पूछना है बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो and thank you very much.